नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha Khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। हिंसा प्रभावित मणिपुर में एक बार फिर शांति की कोशिशों को बड़ा झटका लगा है। मणिपुर से आ रही जानकारी के अनुसार इंफाल ईस्ट जिले के खमेनलोक इलाके में हुई ताजा हिंसा में नौ लोगों की मौत हो गई है। वहीं इस हिंसा में कई लोगों के घायल होने की जानकारी भी सामने आ रही है। सूत्रों के हवाले से माने तो उग्रवादियों की ओर से मंगलवार को अचानक की गई गोलीबारी में नौ लोगों की मौत हो गई और दस लोग घायल हो गए। बताया जा रहा है कि इस दौरान शरारती तत्वों ने खमेनलोक गांव के कई घरों में आग लगा दी। तामेंगलोंग जिले के गोबाजंग में कई लोग घायल हो गए। इंफाल ईस्ट की पुलिस आयुक्त शिवकांत सिंह ने बताया कि खमेनलोक इलाके में भड़की ताजा हिंसा में नौ लोगों की मौत हो गई है और दस लोग घायल हो गए हैं। पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मरने वाले नौ लोगों में एक महिला भी शामिल है। घायलों में से कई लोगों को इम्फाल में उपचार के लिए लाया गया है। हिंसा में मरने वाले लोगों में से कई के शरीर पर चोटें लगी हैं, निशान शरीर पर हैं और गोलियों के जख्म भी पाए गए हैं। मणिपुर में हुई ताजा हिंसा राज्य में शांति के प्रयास को एक बड़ा झटका लगा है। एक महीने से ज्यादा समय से हिंसाग्रस्त मणिपुर में लगातार शांति की कोशिशें की जा रही हैं। मैतेई और कुकी समुदाय के बीच आरक्षण को लेकर झड़प हो गई थी। यह घटना ऐसे समय पर हुई जब एक दिन पहले ही कर्फ्यू में ढील दी गई थी। खमेनलोक इलाके में बीते कुछ दिनों से लगातार तनाव बना हुआ था।